Civil services with Neelesh channel आपका स्वागत करता है। आजकल मेरे पास बहुत सारे बच्चों के मैसेज आते रहते हैं कि क्या UPSC डुएबल है नौ महीने में, क्योंकि अब आपके पास गिनती के नौ महीने बचे हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में तो एग्जाम ही है। तो ये नौ महीने आपके पास हैं और आपके मन में बहुत सारे लोगों के डाउट्स आ रहा होगा कि क्या सर हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, क्या हमें 2026 की तैयारी करनी चाहिए, क्या अभी क्या इतना टाइम नहीं बचा है कि हम ये एग्जाम क्रैक कर सकते हैं इसी साल। तो आइए समझते हैं इस चीज़ को, बहुत ही साइंटिफिक वे से आपको बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि अगर हो सकता है तो कैसे करना है, नहीं हो सकता तो आपको क्या करना चाहिए। दो तरीके की कैटेगरी है इस टाइम पे। कुछ बच्चों ने ये मान लिया इट इज़ नो, तो ऑब्वियस ही बात है 2026 के लिए आपके पास बहुत टाइम है। लेकिन what about those who think this is yes? अगर नो है तो आपकी तैयारी इसी टाइम पे गिर जाएगी, डाउन हो जाएगी। और मैं नहीं चाहता कि आप इस चीज में पढ़ें, क्योंकि it is perfectly doable in the next nine months. जरूरत है आपको एक सही तरीके से, सही सलीके से तैयारी करने की, क्योंकि अभी से अगर आपने गिव अप कर दिया तो सोच के देखो अगले नौ महीने उसके बाद फिर बारह महीने, क्या इक्कीस महीने आप क्या करते रहोगे? और नौ महीने में क्या से क्या नहीं हो जाता, हो जाता, दुनिया इधर की उधर हो जाती। ये तो फिर भी UPSC का एग्जामिनेशन है, but at the same time आपको एक सही तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी। और इस चीज में दो तरीके के बच्चे आएंगे, दो तरीके के बच्चे आएंगे, वो हैं पहले वो जो फर्स्ट टाइमर होंगे और दूसरे वो जिनका एक टाइम ऑलरेडी हो चुका होगा या फिर second attempt, third attempt, fourth attempt होगा। तो इनके लिए तो ऑलरेडी नौ महीने सफिशिएंट होना चाहिए, क्योंकि इन्होंने पहले भी तैयारी कर रखी है। तो ऑब्वियस ही बात है कि इनके लिए टाइम है। लेकिन what about the first timer, क्या इनके लिए डुएबल है? The answer is yes, but आपको कुछ प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे। मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे, बट उससे पहले आप जान लीजिए कि क्या आपको नहीं करना है, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो जान, जो करना है वो तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो नहीं करना है वो उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड, फर्स्ट थिंग इज आपको निगेटिव मॉन्गर से अपने आप को बचा के रखना है। इस टाइम पे दुनिया भर के ज्ञानवादी, ज्ञानवादी लोग घूम रहे होंगे जो आपको बताते रहेंगे, परफेक्ट रीजन देंगे why it can not be done. जिनसे जिंदगी में कुछ नहीं हुआ उनके पास हजारों रीजंस होते हैं आपको बताने के लिए कि क्यों ये चीज़ नहीं की जा सकती, इस चीज़ में क्या समस्या है, बेटा तुम क्यों नहीं कर सकते, मैं नहीं कर पाया, मेरा फेलियर तुम्हारे ऊपर मैं थोपना चाहता हूं। ऐसे लोगों से दूर रहना। दोस्त एक चीज़ सोच के देखो, दुनिया का कोई भी कंपटीशन ले लो, एक्स वाई जेड, कोई भी गवर्नमेंट सर्विस ले लो, प्राइवेट सेक्टर ले लो, एंट्रेंस इन आई I T exam ले लो, एम्स का एग्जाम ले लो, किसी चीज़ का भी एग्जाम का एंट्रेंस ले लो, चाहे वो जॉब हो चाहे वैसे भी कोई कोर्स हो, क्या आपको कंपटीशन नहीं फेस करना पड़ता? क्या 100% लोग सेलेक्ट हो जाते हैं? नहीं होते। तो ऑब्वियस सी बात है कि ऐसे में अगर हम अपने पास सिर्फ ये रीजन ढूंढेंगे कि भैया ये क्यों नहीं हो सकता, तो हमारा सिलेक्शन कभी नहीं होगा। लेकिन अगर हम ढूंढेंगे कि ये रीजंस क्यों, हमारे पास क्या रीजंस है कि हो सकता है, तो आपको जरूर से कहीं ना कहीं से एक आवाज़ आएगी। जस्ट एक बार सोच के देखना, फॉर अ टाइम, कुछ सेकंड के लिए एक चीज़ यार सोच के देखो कि अगर आप आज से दिन और रात एक करके, दिन और रात एक करके दिन रात तैयारी करते हो, तो क्या आपको 1% की भी पॉसिबिलिटी नहीं लगती कि आप सिलेक्शन ले लोगे? और ये अगर 1% की भी पॉसिबिलिटी लगती है ना दोस्त, तो भिड़ जाओ, क्योंकि भिड़ जाओगे ना तो शायद सिलेक्शन फिर भी ले लोगे। और अगर आप ये सोचते रहोगे कि मैं नहीं कर सकता, मेरे पास, मैं बहुत ही एवरेज हूं, मैं बहुत ही मेडियोकर हूं, तो दोस्त याद रखना कंपटीशन हर एक फील्ड में है। इवन प्यून के फॉर्म में भी आप जाओगे ना प्यून के एग्जाम देने के लिए, वहां पे भी कंपटीशन है। कंपटीशन कोई एक ऐसी जगह नहीं है, कोई एक ऐसा एग्जाम नहीं है जहां पे कंपटीशन नहीं है। स्टेट पीसीएस ले लो, कई बच्चे आते हैं बोलते हैं सर मैं सोच रहा हूँ कि UPSC छोड़ के स्टेट पीसीएस की तैयारी कर लूँ। कोई बच्चे सोचते हैं सर मैं एसएससी की तैयारी कर लूँ। क्या वहाँ पे सर्टेनिटी है? क्या वहाँ पे 10 15 20 लाख लोग फॉर्म नहीं भर रहे? क्या लेखपाल के एग्जाम में क्या कंपटीशन नहीं है? कौन सा ऐसा एक एग्जाम आप मुझे बता देना कमेंट सेक्शन करके जहां पे कोई कंपटीशन नहीं है। हर एक एग्जाम में कंपटीशन है, हर एक एग्जाम में लगना पड़ेगा, दिन रात एक करके लगना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, तभी आप रिजल्ट लेके आ पाओगे। क्योंकि 500 से 600, 700, 1000 सीट्स होती हैं, बच्चे कितने होते हैं? लाखों। एसएससी में नो डाउट 10-15 हजार सीट्स हैं, बट देन बच्चे और ज़्यादा हैं, तो डेफिनेटली कंपटीशन तो यार हर एक जगह है। बट जो बच्चा पढ़ता है, जो मेहनत करता है, जो विश्वास के साथ लड़ता है अंत तक, सिलेक्शन वही लेके आता है। दूसरी बात, you should stop looking for reasons why it can not be done. सीधा सा यार, अब अपने आप को हमेशा रीजन ढूंढते रहो, देते रहोगे कि भैया ये क्यों नहीं हो सकता, इसमें क्या मुश्किल है, तो कभी सिलेक्शन होगा ही नहीं, तब तो आप कोई भी एग्जाम नहीं निकाल पाओगे। लेकिन अभी अपने पास अगर रीजन ढूंढोगे ना कि क्यों किया जा सकता है, एक मिनट के लिए इसे यार आंखें बंद करके सोच के देखना, क्यों, क्या अगर तुम दिन रात एक मेहनत करोगे तो क्या नहीं हो सकता? तुम्हें जवाब मिलेगा, 1% ही सही, हाँ अंदर से आवाज आएगी तो उस चीज़ के लिए भिड़ जाना। जब मैंने तैयारी करनी शुरू की थी ना, जब मुझे वक्त हो गया था ऑल्दो तैयारी करते करते, but there was a time मैंने कभी सोशियोलॉजी का कोचिंग नहीं किया, तो एक टाइम आया when I was not getting selected, मेरे साथ like and I had change the optional from philosophy to sociology. मेरे को 69 डेज बचे थे, मेरा ऑप्शनल तैयार नहीं था। मैंने टीचर को फ़ोन किया, बोला सर कि मेरे को एक चीज़ बस श्योरिटी चाहिए कि भाई आप भी कॉपी टाइम पे चेक कर दें, क्योंकि मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं 20 दिन वेट करता रहूँ। तो उन्होंने बोला क्या आपने कोचिंग की है? मैंने बोला नहीं। क्या आपने सोशियोलॉजी पहले पढ़ा है? मैंने बोला नहीं। तो बोला बेटा इस साल आपका सिलेक्शन नहीं होगा। He is a famous teacher of old Rajendra Nagar. अगर उस इंसान की मैंने बात मान ली होती तो शायद मेरा सिलेक्शन कभी होता ही नहीं। तो सीधी सी बात है, वो 1% स्पार्क था अंदर से, उसके लिए मैं भिड़ गया था। आप भी भिड़ जाओ, सिलेक्शन जरूर होगा। देन So when why is strong, how becomes clear. अब ये हाउ में मैं आपको हेल्प डेफिनेटली करूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि आपका वाई कहीं ना कहीं कमज़ोर नहीं है, गिरा हुआ नहीं है, पीछे नहीं है, वो लड़ना चाहता है। उस फाइटिंग स्पिरिट के लिए ही सही ये प्लान जरूर सुन लेना। सीधी सी बात है, इस टाइम पे integrated approach is the need. Integrated क्या होता है मैं आपको सिंपल सी चीज़ बताता हूँ। Let's say you have a G S one syllabus. अगर आपके पास जी एस वन का सिलेबस है, आपको पता है इनिशियली आर्ट एंड कल्चर लिखा हुआ है, then you have the modern India, then you have the post independence. Post independence के बाद आपका वर्ल्ड हिस्ट्री आता है, देन आपका सोसाइटी, सोसाइटी वाला पोर्शन आता है, देन आपका जियोग्राफी वाला पोर्शन आता है। मैं आपको बता दूं, ये पोर्शन अगर आप हटा दोगे तो ये पोर्शन और ये पोर्शन, ये दोनों प्री प्लस मेंस के काम का है। और अगर आप इस पोर्शन को कर लोगे देन आप करीब करीब two third syllabus G S one का कर लोगे। This is the integrated approach कि आपको पढ़ना इस तरीके से कि जब आप इस चीज़ को कर रहे हैं, क्योंकि आपकी बुक्स सेम रहती है, Prelims के लिए भी आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं, मेंस के लिए भी प्राइमरली आप एनसीईआरटी पे ही रिलाई करते हैं। और उसके अलावा in fact I am will be releasing some MNEMONICs जहाँ पे आपको वो पॉइंट्स जनरेट करना बहुत आसान हो जाएगा। लाइक आपने देख ही रखा होगा, मैंने आर्ट एंड कल्चर और मॉडर्न uh, इंडिया के लिए MNEMONICS रिलीज कर रखे हैं। Go and check it on the, on our channel. आपको बहुत, एक बहुत ही इफेक्टिव वे में इस चीज़ को कर पाएंगे। तो मैं आपको बता दूं, इसके लिए भी आप एक्चुअली एनसीईआरटी पढ़ते हो प्री के लिए, और मेंस के लिए भी आप कोई अलग से किताब नहीं उठाते हो, आप वही किताब पढ़ते हो। तो पहले आपको ये सेक्शंस कर लेने हैं। Same goes for the G S two, same goes for the G S three. तो कॉमन पोर्शंस किया और जिस टाइम पे आपने किया उसका प्री और मेंस एक साथ कर लिया तो आपका वक्त कम लगता है। वक्त कम लगता है तो कम वक्त में आप कॉमन पोर्शंस कर ले जाते हो। जब आप कॉमन पोर्शंस कर ले जाओगे ना G S one, G S two, G S three के, जो कि आपका Prelims में भी और मेंस दोनों में काम आ रहा है, तो बाकी सिलेबस को पूरा करने में टाइम नहीं लगता है। So what is the common portion in GS? मैंने आपको बताया अभी, the common portion is history and geography. What is the common portion in GS two? आपको बताया मैंने, इट इज द पॉलिटी। इसके सिलेबस में जी एस टू के अगर देखा जाए तो टॉपिक वन टू नाइन जो मेंस का सिलेबस है, apart from that somehow I R. तो इतना अगर आप कर लोगे ना तो इसका भी आप सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कॉमन तैयार कर लोगे, जो प्री में भी काम आएगा, मेंस में भी काम आने वाला है। Then the common portion of G S three, आपका यहाँ पे जो कॉमन पोर्शन है वो है economy, science and tech and environment. अगर आपने ये पोर्शन कर लिया, इंटरनल सिक्योरिटी की बात नहीं कर रहा अभी मैं फिलहाल, तो इंटरनल सिक्योरिटी की बात मैं आपसे कर नहीं रहा हूँ। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर आपने ये पोर्शन कर लिया तो 70% टू 80% आप सिलेबस कर ले जाओगे जी एस थ्री का। तो आप समझो कि आपने सारे पोर्शन का जी एस वन टू थ्री का किसी का 70, किसी का 60, किसी का 80% पोर्शन कर लिया, तो आपके पास, और ये सारी चीज़ें डुएबल है 3 से 4 महीने के अंदर। एक प्लान छोटा सा बताऊंगा अभी। तो 3-4 महीने के अंदर अगर आप 22 दिसंबर तक भी ये चीज़ें कर लेते हो तो आपके पास जनवरी फरवरी के टाइम पे जो बचा हुआ पोर्शन होगा जी एस वन टू थ्री कर लोगे और फिर 3 महीने लगातार Prelims की तैयारी करने लग जाओगे। अब एक चीज़ सोच के देखना, आपके दिमाग में ये बात आई होगी कि सर हम ऐसा क्यों ना करें कि हम जो जीएस का पोर्शन है History ज्योग्राफी तो बाकी पोर्शन भी कर लेते हैं, सोसाइटी कर लेते हैं और दूसरे पोर्शंस कर लेते हैं। तो मैं आपको इसलिए ये चीज़ बोल रहा हूँ कि ना करने के लिए, क्योंकि ट्राई टू अंडरस्टैंड, अब आपके पास टाइम कम है। जब आपके पास टाइम कम है तो जो कॉमन पोर्शन अगर आप पहले साथ में कर लेंगे Prelims वाला, उसको आप रिवीजन में डाल देंगे, उसके आप टेस्ट दे पाएंगे, तो उसके आप ज़्यादा रिवीजन्स कर पाएंगे। और कुछ कमी रह गई अगर मेंस में, तो जब मई के बाद जून का टाइम होगा उस टाइम पे आप मेंस की वो कमियां पूरी कर पाएंगे। लेकिन अगर Prelims ही नहीं होगा तो मेंस लिखोगे कैसे? तो हमेशा कॉमन पोर्शन आपको पहले इस टाइम पे, इस टाइम पे स्पेशली रिक्वायर्ड है कि आप ये चीज ध्यान से करें। देन द टाइमलाइन, एक सजेस्टेड टाइमलाइन है। Already I am learning some marathon on the your telegram channel, although उसको थोड़ा टाइम हो गया है। UPSC prelims with Neelesh, UPSC prelims with Neelesh, तो I do suggest you go and visit over there. तो you will be seeing a type of marathon जहां पे हम जो भी पढ़ रहे हैं उसको कवर करते चलें। तो इस तरह से अगर आप करेंगे ना पॉलिटी और ज्योग्राफी, एक टारगेट बना लो यार, 1 सितंबर से 10 अक्टूबर, 40 दिन, क्या प्री और मेंस का कवर नहीं कर पाओगे? कितना ये आपका 1/3 सिलेबस कर देगा जी एस वन का, और ये आपका लगभग you can say 40% syllabus कर देगा जी एस टू का। It is perfectly doable in 40 days, 40 दिन में डुएबल है, किया जा सकता है। देन एनवायरनमेंट एंड साइंस, ये छोटा सब्जेक्ट है, आप आराम से 20 दिन के अंदर कर सकते हो, प्री और मेंस दोनों की चीज़ें कर सकते हो, क्योंकि उससे बाहर वो है ही नहीं। उसके बाद इकोनॉमी एंड History, ये थोड़ा लंबा पोर्शन है तो अगेन 45 डेज में, लेकिन ये डुएबल है। अगर आप इसको इस तरह से करेंगे तो आप पाएंगे कि कॉमन पोर्शन 15 दिसंबर तक आप अभी भी पूरा कर सकते हो। और अगर आपने ये पूरा कर लिया, मैं कह रहा हूँ आपने 31 दिसंबर तक भी पूरा कर लिया, तो भी आप दूसरों के मुकाबले बहुत आगे होंगे। आप समझना कि फिर जी एस वन का आपका लगभग 30-35% बचा होगा सिलेबस, जी एस टू का आपका 40% सिलेबस बचा होगा, 40-50%, जी एस थ्री का आपका मुश्किल से 20% बचा होगा, जी एस फोर जो कि मुश्किल से 15-20 दिन का टॉपिक है। तो आप एग्जैक्टली आप तैयार होंगे मेंस के टाइम पे उस 80 दिन को यूज करके आराम से उस चीज़ को कवर करने के लिए। और इनफैक्ट अगर आपकी रीडिंग स्पीड थोड़ी तेज है तो आप हो सकता है उससे ज़्यादा अच्छा, like I mean to say कि हो सकता है आप दिसंबर तक ही काफ़ी कुछ एक्स्ट्रा कर लें।
देन और जिन जिन बच्चों का फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं है, जो सेकंड अटेम्प्टर्स हैं, उनके लिए तो ऑलरेडी और चीज़ें आसान है, क्योंकि आप जल्दी कर पाएंगे, क्योंकि आपको पता है कितना करना है, कहाँ से करना है। Rest portion of G S two, G S one two three it is doable by इकतीस जनवरी दो हज़ार पच्चीस, और फिर चार महीने आप तैयारी कर सकते हो Prelims की ढंग से। इस चीज़ में एक चीज़ बस आपको ध्यान रखना है कि डोंट इग्नोर योर ऑप्शनल। तो आपका कोई भी ऑप्शनल हो आप उसको ज़रूर तैयार कर लें, that is very important. Now इस चीज़ के दौरान आपको कुछ मिस्टेक्स का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आपने इन मिस्टेक्स पे ध्यान नहीं दिया तो ये डुएबल नहीं हो पाएगा। आप एक सब्जेक्ट के लिए don't pick up many books. जब आप कई सारी किताबें एक ही सब्जेक्ट के लिए पढ़ने लगते हो तो वहां पे आप गलती कर देते हो। डोंट डू इट, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा you are looking actually for the what, you are looking for the perfectionism. आप परफेक्शनिज्म ही तो ढूंढते हैं जब आप कई सारी किताबें पढ़ते हैं। तो जब कई सारे, जब आप परफेक्शनिज्म ढूंढ रहे होते हैं तो आपको ये बात पता ही नहीं चल पाती कि कब आप सिलेबस से डाइग्रेस हो गए। You are not here to do the PhD. हर किताब में दो चार दस लाइन आपको फालतू मिलेगी, लेकिन आपको अपनी किताब के ऊपर ट्रस्ट करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ सब्जेक्ट्स की, लाइक पॉलिटी, पॉलिटी के स्टैटिक पोर्शन के लिए लक्ष्मीकांत बुक की बुक काफ़ी है, उसके लिए बाद आपको दस किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स हैं, इक्का दुक्का टॉपिक्स है जो आपको और डिटेल में जाके पढ़ने की जरूरत है, उसको पढ़िए। बाकी देन मेंस थ्री सिक्सटी फाइव जैसी जो मैगजीन्स आती हैं जो, अ, मेंस की चीज़ें कवर करती हैं, that is sufficient for topic one two nine of this of G S two. Then even for the geography आपकी एनसीईआरटी अपने आप में सफिशिएंट है। अपार्ट फ्रॉम दैट एक मैंने सेवन सत्तर पेज का एक, अ, लोकेशन फैक्टर वाला पेज, अ, लोकेशन फैक्टर वाला डॉक्यूमेंट शेयर किया था चैनल पे, दिस चैनल, तो वो आप उससे डाल ले लीजिएगा, तो उससे आपको लोकेशन फैक्टर आराम से ईजिली हो जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट दो चार दस डायग्राम्स है जो आपको जीसी लियोंग से उठाने हैं, इससे ज़्यादा आपको कहीं कुछ देखने की जरूरत नहीं है। Same goes for environment. Environment के लिए कोई एक किताब उठा लो, या तो P M F I S उठा लो, या तो फिर आप शंकर IAS उठा लो, कोई एक किताब, उसमें प्री और मेंस दोनों ही मोर और लेस कवर हो जाते हैं। उसके अलावा एक्स्ट्रा कुछ है ही नहीं जो आपको करना है। डेफिनेटली अपार्ट फ्रॉम दैट जो वो चीज़ लिखी हुई है plus P Y Q, P Y Q जरूर ध्यान रखना प्री और मेंस का साथ में। देन साइंस एंड टेक, ये बहुत ही लिमिटेड टॉपिक्स है, like nano technology, biotechnology, IT, ये सारी चीज़ें मोस्टली ये करंट के ही ऊपर से पूछते हैं, तो ये आराम से आप कर सकते हो। उसमें कुछ नहीं करना है, वो बुक पढ़नी है, एक किताब पढ़नी है, उसके बाद उसके प्रीवियस क्वेश्चंस लगा लेने हैं, एंड वो टॉपिक स्पेसिफिकली जो वो कीवर्ड दिया है सिलेबस में वो पढ़ लेना है, काफ़ी है। हम क्या करते हैं ना, हम पीएचडी करने लगते हैं। अब मैंने देख रखा है बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स में ना रॉकेट साइंस पढ़ाने लगते हैं टीचर्स, ये गलती है। आपको रॉकेट नहीं बनाना है, आपको उसको रॉकेट लॉन्चर वाला आदमी नहीं चाहिए जो रॉकेट लॉन्च कर देगा आपके साथ। डोंट डू दैट, ये करेंगे तो कभी कवर नहीं होगा, ठीक है। देन इकोनॉमी एंड हिस्ट्री, अब मैंने देख रखा है लाइक इवन, uh, कुछ लोग पढ़ाते वक्त लाइक सेल्स के बारे में पढ़ा तो एक्सेस इन डेप्थ घुस गए, वो नहीं पूछता इतना यार, जो पूछता नहीं उसमें इतना क्यों दिमाग लगा रहे हो। और अक्सर एक चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि don't look for the, uh, I mean to say कि एक्सेप्शनल क्वेश्चंस।
कभी कभी कुछ कुछ एक्सेप्शनल क्वेश्चन पूछ चुके हैं, जैसे गुच्ची मशरूम। अब क्या किया कुछ कुछ लोगों ने, गुच्ची मशरूम को छोड़िए, उन्होंने पूरे मशरूम की प्रजाति पढ़ा डाली। अरे भैया बाई चांस न्यूज़ में था, बाई चांस कहीं से out of the blue question आ गया। आप कितना प्रजाति पढ़ा लोगे बच्चों का? कल की डेट में एल्गी का पढ़ाओगे, कल की डेट में उसका पढ़ाओगे, कल की डेट में इसका पढ़ाओगे, कितनी ट्री पढ़ा लोगे? उसका पूरा इन आगे पीछे सब पढ़ा डाला। ये गड़बड़ करते हैं, ये जो अक्सर आप लोग को मिसगाइड करते हैं ना, वहाँ पे वो क्या करते हैं कि they will always be looking for the exceptional वाला थिंग। जो एक्सेप्शनल है वही उनका फोकस है। देखो ये चीज आई थी, ये मैंने बेटा बताया था, इस चीज से बच के रहना। सही तरीका यही है, आपका सिलेबस, एक चीज हमेशा ध्यान रखना, कोई कुछ भी बोलता है, सही तरीका एक ही चीज है, आपका syllabus plus previous questions plus आपके सेल्फ स्टडी और एक राइट प्लान, इसका कोई सब्सटीट्यूट एग्जिस्ट करता ही नहीं है। जितने भी बच्चे मेरे बैच में सेलेक्ट हुए थे सब इस बात को एग्री करते हैं, self study has no substitute. कितनी भी क्लासेस कर लो, जब तक आप नहीं पढ़ोगे ना, सिलेक्शन मुश्किल है। देन इकोनॉमी एंड हिस्ट्री, कितनी किताबें पढ़नी, यहाँ पे मृणाल सर का कर लिया, या फिर इनफैक्ट विवेक सर का भी बुक अच्छी है, वो देख सकते हैं। हिस्ट्री के लिए NCERT, old NCERT sufficient, ancient medieval, उसी में आर्ट एंड कल्चर भी कवर हो जाता है। बहुत दस किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, मोर और लेस उसका सारा कंटेंट। आप क्वेश्चंस उठाइए, लोगों ने क्या किया, तबले का मेजरमेंट पढ़ रहे हैं। आप समझिए कि आप कहां पे गलती कर रहे हैं। आपने देखा आप तबले का मेजरमेंट पढ़ने लगे, आप क्वेश्चन तो देखिए कितनी बार मेजरमेंट पूछा है, पूछता ही नहीं है, वो इन जनरल सवाल पूछता है जो आपके एनसीईआरटी ओल्ड एनसीईआरटी में सफिशिएंटली दिया हुआ है। अब चैतन्य महाप्रभु के बारे में एक सवाल आया था, लाइक 2018 में, आई बिलीव उन्नीस अठारह में आया था सवाल। अब बच्चे परेशान थे कहाँ से क्वेश्चन आया, सीधे सीधे आपकी ओल्ड एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ओल्ड एनसीईआरटी। और मैं आपको बता दूं, वंस आर्ट एंड कल्चर में अगर आप 90% क्वेश्चंस कर ले रहे हो तो 10% के लिए कोई अलग से परेशान होने की जरूरत नहीं है अक्सर। लेकिन क्या होता है ना, जो मिसगाइड करने वाले होते हैं वो 10% पे आपका फोकस टोटली डालते हैं, वो 90% तो आप भूल ही जाते हो। ये गलती करते हैं और ये गलती अगर आपने रोक ली तो बिलीव मी सिलेक्शन नहीं रुकेगा। तो ये चीज़ कर लीजिए। उसके अलावा फिर then don't ignore your optional यार, एटलीस्ट पेपर वन जरूर कर लेना। वैसे दोनों पेपर डुएबल हैं। अभी तक अगर आपने uh, अगर कोई ऑप्शनल नहीं लिया है तो कुछ ऑप्शनल्स हैं लाइक सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, ये बेहतरीन ऑप्शनल हैं, बेस्ट ऑप्शनल हैं। छोटे ऑप्शनल में फिलोसफी भी एक अच्छा ऑप्शनल है, बड़े ऑप्शनल में ज्योग्राफी भी है जो अभी डुएबल है, but it will take some time, पाँच महीने लग जाते हैं इस ऑप्शनल में। तो आप चूज कर सकते हो, ऑल्दो ये दोनों बेस्ट ऑप्शनल्स हैं। मतलब मेरा मानना, क्योंकि 2000 लाइक सोशियोलॉजी में टॉप 10 रैंकर्स में टॉप 3 के सोशियोलॉजी थे, टॉप 100 में टॉप 18 के सोशियोलॉजी ही था। तो सोशियोलॉजी एंड एंथ्रो ने भी एक अच्छा परफॉर्मेंस रेगुलरली इस बीच दिया है। तो ये दोनों तो बेस्ट ऑप्शनल्स हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट, क्योंकि देखो यार सीधी सी बात है, ऑप्शनल सेलेक्ट करते हुए दो तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए। सिलेबस छोटा हो, समझ में आ रहा हो, एंड एक सही गाइडेंस मौजूद हो उसका। उसके अलावा स्कोरिंग ज़रूर हो। अब हम क्या करते हैं, हम कोई एक ऐसा सब्जेक्ट ले लेते हैं, स्कोर आता नहीं लेकिन हमको भैया हमको यही लेना है। आप चेक कीजिए टॉपर्स के मार्क्स कैसे आते हैं, क्या किसी के 300 आए भी हैं कि नहीं आए, क्या कभी नहीं आते। तो ऐसे में कि अगर किसी के मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो don't try to create like कि भाई मैं ही ये करके दिखाऊंगा, डोंट इस वो मत कि इसमें कोई फ़ायदा नहीं है, there is no meaning of hero, heroism यार। तो ये चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं, आपको अगर सही लगे। And then don't ignore the optional, optional कर लीजिए। करंट अफेयर्स मंथली करते रहिए ताकि लास्ट में जाके वो बर्डन ना करें। और इतना नहीं, एक घंटे में काफ़ी होता, एक घंटे काफ़ी होता है करंट अफेयर्स के लिए। Don't do this mistake, no plan no self study. ये बहुत सारे बच्चे करते हैं, कोई प्लान नहीं होता, कोई सेल्फ स्टडी का प्लानिंग नहीं करते, कोई, you never plan, you never do the self study. आप हमेशा डिपेंडेंट होते हैं कि कोई टीचर आएगा मेरे सामने क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाएगा, या तो आपने तो सीखा ही नहीं ना, आपने अपना दिमाग नहीं लगाया, यहाँ पे आप गलती कर देते हो। आपका दिमाग लगना जरूरी है क्योंकि इन द एंड आप ही को दिमाग लगा के क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो सीखिए, लेकिन खुद से भी करने की आदत जरूर डालिए। Don't ignore the syllabus, this is the biggest mistake many students do. मैंने बहुत सारे टीचर बच्चों को जानता हूँ जो कोचिंग ज्वाइन कर लिए, कोचिंग में टीचर जो पढ़ा रहा है पढ़ते जा रहे हैं, कोई समस्या नहीं है, पढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद उन्होंने कभी सिलेबस और प्रीवियस क्वेश्चन देखा ही नहीं, उसको पता ही नहीं सिलेबस क्या है UPSC का, वो बस पढ़ रहा है, History पढ़ रहा है, ये History का सर हम पढ़ रहे हैं, हमको नहीं पता कि भैया सिलेबस क्या है। ये गलती करते हैं। Don't ignore it. Then no the another thing that you eat the food outside, बीमार पड़ गए, 10-20 दिन निकल गए और फिर पढ़ाई का फ्लो आने में टाइम लग गया। दूसरी चीज़, लेथार्जी से परेशान है, स्पीड बिल्कुल ही स्लो है, डू द एक्सरसाइज, जुम्बा 15 मिनट सुबह 15 मिनट शाम, आपकी सारी लेथार्जी का जवाब है। सो, अगर चीज़ें मीनिंगफुल लगी हो, कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी, तो अभी एक काम ये कर लेना कि इस चैनल को, अ, सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को अपने किसी एक दोस्त के साथ ज़रूर शेयर कर देना। एंड डू कमेंट, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि क्या आपकी नज़र में 9 महीने में UPSC इज डुएबल और it is not doable. If you believe it is doable, comment करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको क्यों लगता है कि ये किया जा सकता है and what is, uh, it going to be your plan. So I wish you all the best. Thank you very much.